हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है एक नए वीडियो में तो आज की वीडियो में दोस्तों देखी एक नया जॉब नया ड्राइंग जो आप तो नया नहीं है, मेरे लिए नया है, मतलब मैं नई जगब बे आया हूँ, तो मेरे लिए नया यह है, तो आप लोग को बताता हूँ इसके बारे में, यह देखिए एक heat exchanger है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका ID दिया हुआ है, तो यह जो है इसका bonnet आप देख स left hand side होता है, एक left hand side, तो इसको मतलब ड्राइंग में इस तरह से लिखते हैं, left hand side और right hand side, तो यहाँ पर देखिए यह slope भी दिख रहा है, slope कितना है, पांच डिगरी, टोटल जो है पांच डिगरी में जुका हुआ है, यानि इतना यह slope है, तो जो भी इसमें नोजल लगते ह नोजल तो एक दम आपको सीधा लगाना, जो आपका कितना भी टेडा हो जाए, नोजल आपको सीधा ही लगाना है, तो वो कैसे लगाएंगे, कया तरीका होता है, यह सब वीडियो में बताऊंगा मैं आगे, इस वीडियो में बस देखिए, आप ड्राइंग देखिए और सम हुआ है, बाकी बॉफल वगरा दिया है, सैडल दिया है, और नोजल का हाइड वगरा है, हाँ पर दिया है, आप देख सकते हैं, प्लस एडल में होल वगरा कितना सेंटर यह सब दिया रहता है, तो हीट एक्सिंजर का भी मैंने जॉब बहुत पहले किया था, लग बहुत द करके जरूर बताएं, कि वीडियो यह वाला अच्छा बन रहा है या नहीं, या हीट एसिंजर के बारे में अगर बनाऊंगा तो इंटरेस्टेड हैं आप लोग या नहीं, और यहां पर देखिए, यह सब नोजल का पाइप होगरा, नोजल का डेटेल होगर दिया हुआ है, अपलस इस सैड में जो है जनरल नोट्स और जो जब भी आप कोई नया काम चालू करते हैं, तो एक बार जो है जनरल नोट्स पे जरूर ध्यान दें, क्योंकि इसमें बहुत महत पूर्ण बातें लिखी जाती हैं, जो कि अगर आप नहीं पढ़ते हैं, तो जोब बनाने में कुछ थोड़ा बहुत मिश्टिक हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए, एक पॉइंट है, जैसे कि यहाँ पे बार नमर का पॉइंट देखिए, आल, अल एलिवेशन और गिवेन फ्रॉम बोल्टिंग फेस ऑफ बोडी फ्लांच, एंड ट्यूब सीट, मतलब जो ट्यू पे है, उसके फेस से एलिवेशन मार्किंग करना है, तो यह सब पॉइंट है, यह नहीं कि आप सिधा, इसके लिया पाटा पकड़े सिधा एकदम बराबर और वहां से मापती है, क्योंकि बोल्टिंग के फेस से आगे भी कुछ सरेशन बगर रहता है, आठ दर सेमन, तो वह हम आए.